नमस्कार, मैं हूं पुण्य प्रसून वाजपेयी, dastak में आपका स्वागत है। जे एन यू को लेकर हंगामा खूब मचा, लेकिन एक जानकारी और आपको देते हैं जो स्क्रीन पर है। जे एन यू में हर बरस फॉर्म जो आवेदन आते हैं उसमें इस बरस तीन हजार कम छात्रों ने अप्लाई किया है। कुल सीट सत्ताईस सौ है, पिछले बरस उन्यासी और इस बरस छिहत्तर हजार आवेदन आए हैं, यानी तीन हजार आवेदन कम आए हैं। बहरहाल, लेकिन dastak में बात इसकी नहीं होगी। dastak में तो बात आज सबसे बड़े खिलाड़ी की होगी। क्या यह मान लिया जाए इस देश में खेल हर कोई अपने तरीके से खेल रहा है और खेल खेल में खेल होते चला जा रहा है, और इस खेल का ही मतलब हो चला है कि दरअसल कल वाकई क्या देश ठहर जाएगा जब वानखेड़े स्टेडियम में भारत और वेस्ट इंडीज मैच खेल रहे होंगे? यकीनन लगता तो कुछ ऐसा है कि इन पंद्रह दिनों में देश के पचास से ज्यादा किसानों ने खुदकुशी भी कर ली। और संयोग ऐसा कि जिस विदर्भ के केंद्र नागपुर में भारत ने पहला मैच खेला, उस विदर्भ में बीते पंद्रह दिनों में सत्ताईस किसानों ने खुदकुशी कर ली है। और नागपुर से मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम की तरफ अगर आप कदम बढ़ाएंगे तो बीच में मराठवाड़ा भी पड़ेगा, और वहां भी इन पंद्रह दिनों में तेरह किसानों ने खुदकुशी कर ली। लातूर जैसे शहर में पानी के लिए हिंसा ना हो जाए, इसीलिए प्रशासन ने धारा एक सौ चौवालीस लगा दी। और पानी की कमी से जूझते मराठवाड़ा में शुगर फैक्ट्रियों को पानी की कोई कमी नहीं, क्योंकि वह सियासतदानों की है। तो ऐसा भी नहीं कि मुंबई में बैठे सी एम इस दौर में नागपुर नहीं पहुंचे, होली के मौके पर पहुंचे भी और नागपुर जिले में कंक्रीट की तीन योजनाओं का उद्घाटन कर लौट भी गए। और अब कल महाराष्ट्र के सी एम वानखेड़े स्टेडियम में मैच देखते नजर आ सकते हैं। तो दूसरी तरफ क्रिकेट के शौकीन यू पी के सी एम भी शाम में टी वी पर ही सही, लेकिन क्रिकेट मैच जरूर देखेंगे। और यह युवा सी एम की संवेदनशीलता ही है कि कल मैच देखने से पहले वह दिन में बुंदेलखंड के उन इलाकों का दौरा करेंगे जहां किसानों के पास बंजर और सूखी जमीन के अलावे कुछ भी नहीं बचा है।
समाजवादी सूखा राहत सामग्री का वितरण होगा, कन्या विद्याधन का वितरण होगा, लैपटॉप वितरित किया जाएगा, किसान दुर्घटना के अंतर्गत जो लाभार्थी परिवार हैं उनको चेकें दी जाएंगी। लाभार्थी कुल लगभग सत्ताईस सौ लाभार्थी यहाँ पर मौजूद रहेंगे।
यानी बीते पंद्रह दिनों में ट्वेंटी ट्वेंटी क्रिकेट के हंगामे के बीच ललितपुर में चार किसानों ने खुदकुशी कर ली। महीने भर का आंकड़ा निकालिएगा तो सत्रह किसान खुदकुशी कर चुके हैं। और सी एम महोदय कल बुंदेलखंड के तबाह हो चुके किसानों के बीच समाजवादी राहत पैकेज वितरण योजना की शुरुआत करेंगे।
तो जरा कल्पना कीजिए, किसान को साल भर के लिए राहत के लिए जो पैकेट दिया जाएगा वो वानखेड़े स्टेडियम के एक टिकट की कीमत से भी कम का होगा। मसलन किसानों को साल भर के लिए जो पैकेट थमाया जाएगा उसमें बीस किलो आटा, पांच किलो चावल, तीन किलो दाल, एक किलो घी, एक किलो सरसों तेल और पच्चीस किलो आलू यही होंगे। और वानखेड़े स्टेडियम में अगर आपको टिकट मिल जाए तो आपकी जेब से कम से कम साढ़े सात सौ रुपए और ज्यादा से ज्यादा सोलह हजार रुपए जाएंगे। यानी बुंदेलखंड में एक लाख उनहत्तर हजार तीन सौ तैंतीस किसान परिवार को सरकार से दाल, चावल, आटा, सब्जी की औसत साढ़े तीन सौ रुपए की मिलेगी।
कि साढ़े तीन किलो गल्ला डेढ़ किलो चावल में एक आदमी का क्या महीने भर का राशन हो जाएगा? कम से कम पंद्रह किलो आटा एक आदमी के लिए पर्याप्त नहीं हो चाहिए। बाकी यहाँ के अधिकारी कितने भ्रष्ट हैं ये खुद शासन प्रशासन जान रही है और नेता जान रहे हैं यहाँ के।
और वानखेड़े स्टेडियम में तैंतीस हजार क्रिकेट प्रेमियों में एक टिकट की औसत कीमत निकालेंगे तो ढाई हजार रुपए पड़ेगी। तो क्रिकेट का खेल वाकई निराला है, जिसमें मैदान पर खेलते दो हैं, बाकी सचेत रहते हैं कि कब गेंद आ जाए। ठीक वैसे ही जैसे देश में मुश्किल चौदह करोड़ किसानों की है और सचेत अट्ठाईस राज्यों की सरकार रहती है कि कब मुश्किल ना आ जाए। मुश्किल के बीच में हम आपको एक आंकड़ा दिखाते हैं। दरअसल एक तरफ पौने दो लाख किसान, उसमें ललितपुर के पंद्रह हजार, चित्रकूट के इक्कीस हजार चौहत्तर, बांदा के अड़तीस हजार उनचालीस, हमीरपुर के ग्यारह हजार नौ सौ चौरानवे, झांसी के तेईस हजार छह सौ इकतालीस, जालौन के बत्तीस हजार दो सौ तीन, ललितपुर के सत्ताईस हजार तीन सौ, सबको जोड़ दीजिएगा तो इनमें जो रकम खर्च हो रही है वो है तकरीबन पांच करोड़ बानवे लाख। और वानखेड़े स्टेडियम में जब तैंतीस हजार एक सौ आठ क्रिकेट प्रेमी बैठेंगे तो इसमें जो टिकट में खर्च होंगे, ब्लैक नहीं ये व्हाइट है, नौ करोड़। हालांकि बॉम्बे में कहा जा रहा है टिकट मिलना बड़ा मुश्किल है, लेकिन नौ करोड़ ये एक आंकड़ा है। और इन स्थितियों के बीच कल मुख्यमंत्री चूंकि जिन इलाकों में जाएंगे उन इलाकों में से एक ललितपुर हमने चुना, तो ललितपुर की स्थिति देख लीजिए और परख लीजिए कि इस देश के उजाले, चकाचौंध, हंगामे और क्रिकेट के बीच इस अंधेरे का मतलब कुछ है भी या नहीं है। गोविंद दास सहरिया, रामपाल सिंह, लटोरे विश्वकर्मा, हिम्मत रकव्यार, गजेंद्र सिंह, हरप्रसाद कुशवाहा, रमेश पटेल, मोतीलाल, कोमलपाल जी। कोई कर्ज में डूबा तो खुदकुशी कर ली, किसी की फसल बर्बाद हुई तो खुदकुशी कर ली, किसी की जमीन के नीचे पानी ही नहीं बचा तो खुदकुशी कर ली। और किसानों के ये नाम सिर्फ बीते एक महीने का सच है जिन्होंने खुदकुशी की, और ये सभी ललितपुर के हैं, बुंदेलखंड का ललितपुर, यानी महज एक जिला।
आत्महत्या
आत्महत्या कर ली हमारे भाई ने। इसी कारण हमारे कुछ खाना पानी कुछ नहीं था। दो ढाई एकड़ सूखा पड़ रही थी तीन साल से, क्या खाते।
ज़्यादा उम्र नहीं थी हमारे भाई की, पच्चीस वर्ष उम्र थी।
और इस आसरे अगर पूरे बुंदेलखंड को टटोल लें तो त्रासदी कहीं ज्यादा बड़ी हो जाएगी, क्योंकि बुंदेलखंड के लिए बीते दस बरस से लगातार टुकड़ों टुकड़ों में बांटे गए पौने तीन लाख करोड़ का पैकेज कहां उड़नछू हो गया इसे कोई नहीं जानता, क्योंकि बुंदेलखंड का दो हज़ार छह से दो हज़ार सोलह तक का सच तो यही है कि तीन हजार से ज्यादा किसान खुदकुशी कर चुके हैं, अस्सी हजार से ज्यादा परिवार बुंदेलखंड छोड़ चुके हैं, सवा लाख से ज्यादा किसान शहरी मजदूर बन चुके हैं। और इस दर्द की इंतहा का आलम यह कि बुंदेलखंड में सूदखोरी ही सबसे बड़ी इंडस्ट्री हो चली है। सिर्फ ललितपुर में बानवे किसानों को सूद का पैसा देने का लाइसेंस जिला प्रशासन ने दिया, लेकिन ललितपुर में अवैध सूदखोरों की संख्या दो सौ से ज्यादा हो गई। तो एक सवाल यह भी कि बाकायदा सूदखोरी का लाइसेंस जिला प्रशासन क्यों देती है, जबकि केंद्र और राज्य सरकार दोनों बैंकों के जरिए पैसे बांट रही है, तो इस पर किसी का जवाब नहीं मिलेगा। लेकिन इन सब के बीच किसानों को सूदखोर इस तरीके से घेरे में लेते हैं कि फसल बर्बाद होने पर सिवाय खुदकुशी के कोई रास्ता उनके पास बचता नहीं।
इस कारण लगाए कि कर्जा था, सूखा राहत से परेशान था, इसलिए उसके गम के सहारे से उसने और आम के पेड़ पे रस्सी उठा के फांसी लगा ली। और चार साल से कुछ हो नहीं रहा था। पांच प्राणी हैं, वो कर्जे वाले परेशान कर रहे थे, तो उसके अंदर इसके गम के हिसाब से उसी जरिए से उसने फांसी लगा ली।
हमें हिसाब से हमें ये लगता है कि उन्हें एक ही टेंशन रहती थी कि के सी सी की और साहूकारों का पैसा देना है, ट्रैक्टर चला गया, इसलिए बहुत सारी टेंशन मन में बना के चलते थे हमेशा। और एक ही टेंशन रहती थी उनके लिए कि पैसा देना है और कैसे चुकेगा, क्या करेंगे।
तो किसानों को सरकार पर भरोसा जागा नहीं। किसानों ने आने वाली मुश्किल हालात के सामने खुदकुशी कर घुटने टेक दिए। यानी किसान के नाम पर जो पैसा पंचायत से लेकर बी डी ओ और डी एम से लेकर विधायक या सांसद निधि में आता है, वह भी किसानों को राहत नहीं दे पाता। जबकि केंद्र के बाद अब राज्य सरकार भी राहत का जिक्र कर रही है और अधिकारी सूदखोरों पर कार्रवाई करने का भरोसा दे रहे हैं।
नहीं तो सूदखोर महाजन अगर जहां भी ऐसा आता है और जानकारी में आता है तो ये तो गलत है, तो उसके खिलाफ में जो भी कानून है उसके अनुसार कार्रवाई की जाएगी।
गरीब परिवारों को शत प्रतिशत समाजवादी पेंशन से जोड़ने का काम बुंदेलखंड में किया है। इस बजट में पैसा भी दिया है, आ, मैं बांटने भी जा रहा हूं। वहीं एम्बुलेंस की सुविधा है, जो दे सकते हैं बुंदेलखंड को दे रहे हैं।
सही मायने में सवाल तो भरोसे का है और भरोसे के लिए पेट में अन्न का दाना होना चाहिए, जिसे कहीं सूखी जमीन उगने नहीं दे रही तो कहीं सूदखोर खुद ही निकल ले रहा है। इसीलिए सवाल दिल्ली या लखनऊ से चले किसान राहत का नहीं, बल्कि जिंदगी जीने में सत्ताधारियों के साथ खड़े होने का है, क्योंकि आत्महत्या की वजह पांच सौ से पांच हजार रुपए से ज्यादा की नहीं है। ललितपुर से मनीष सोनी के साथ अनूप श्रीवास्तव, लखनऊ aajtak।
वाकई कौन सबसे बड़ा खिलाड़ी है? चलिए आप खे, खेल पे आ जाते हैं, क्योंकि इंग्लैंड फाइनल में पहुंच चुकी है। पहली बार न्यूजीलैंड को उसने हराया सेमीफाइनल में, यानी न्यूजीलैंड इस दौर में पहली बार हारी है। सात विकेट से इंग्लैंड जीता है और ईडन गार्डन में अब कौन भारत और वेस्टइंडीज में से जीतता है उसका मुकाबला होगा। लेकिन इन सब के बीच एक जानकारी और आपको दे दें, बड़ा महत्वपूर्ण है, सत्रह दशमलव एक ओवर में ही जो टारगेट था उसको पूरा कर लिया गया और छक्का मारकर पूरा किया गया। बहरहाल इन सब के बीच दोबारा जब इस खबर पर लौटिएगा कि सबसे बड़ा खिलाड़ी कौन, तो ट्वेंटी ट्वेंटी को लेकर तो देश में बवाल मचा हुआ है, सबको इसमें डूबा हुआ है। लेकिन इन सब के बीच हिंदुस्तान में एक I P L भी होता है। ट्वेंटी ट्वेंटी की टीम खरीदने वाले दो महत्वपूर्ण लोग मौजूदा वक्त में एक तिहाड़ जेल में है और एक इस देश को छोड़ चुका है, और सुप्रीम कोर्ट अब दोनों पर नकेल कस रहा है अपने तरीके से। जी, एक सुब्रत राय और एक विजय माल्या। जब सीधी उंगली से दोषियों ने पैसा नहीं लौटाया तो अब सुप्रीम कोर्ट ने उंगली टेढ़ी कर ली है। विजय माल्या नौ हजार करोड़ लेकर फरार हैं तो सुब्रत राय छत्तीस हजार करोड़ रुपए लौटाने में लगातार विफल रहे हैं। ऐसे में पहली बार सुप्रीम कोर्ट ने अगर एक तरफ सहारा की छियासी संपत्तियों को बेचने का निर्देश सेबी को दे दिया जिससे निवेशकों का पैसा वापस किया जा सके, तो विजय माल्या के सितंबर तक चार हजार करोड़ लौटाने के ऑफर पर बैंकों का पक्ष भी जानना चाहा और एक लिहाज से खारिज भी किया।
तुरंत उनकी सारी प्रॉपर्टीज़ को जब्त किया जाना चाहिए। उनकी देश विदेश जहाँ पर भी प्रॉपर्टीज़ हैं सब जब्त होकर बेची जानी चाहिए। उसके अलावा उनका प्रोसिक्यूशन मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में, विलफुल डिफ़ॉल्ट, ये जो साइफन आउट वगैरह किया गया है पैसा, उन सब के लिए उनका हर तरह से प्रोसिक्यूशन होना चाहिए। उनके खिलाफ एक्स्ट्रेडिशन प्रोसीडिंग्स चलनी चाहिए जिससे कि उनको ज़बरदस्ती इंडिया लाया जाए।
तो क्या सुप्रीम कोर्ट विजय माल्या की संपत्ति को भी जब्त कर बेचने का निर्देश दे सकता है? क्योंकि कल ही सुब्रत राय के मामले में सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह कड़ा रुख अपनाते हुए कहा कि एक तरफ सहारा अपने पास एक लाख छियासी हजार करोड़ की संपत्ति होने की बात कहता है और दूसरी तरफ निवेशकों को छत्तीस हजार करोड़ लौटाने में तमाम बहाने कर रहा है, तो ऐसे में सेबी को अब सहारा की संपत्ति बेचकर पैसे निकालने होंगे। और आज जब विजय माल्या के वकील ने अदालत में विजय माल्या का लंबा चौड़ा पत्र पेश करते हुए यह दलील देनी चाहिए कि विजय माल्या तीस सितंबर तक चार हजार करोड़ रुपए लौटा देंगे, तो उसके बाद अदालत ने लताड़ भी लगाई और विजय माल्या के प्रस्ताव पर बैंकों की राय जानने के लिए अगली तारीख सात अप्रैल भी रख दी। तो दो दिन में दो बड़े कारोबारी और उनके कर्ज से जुड़ी खबरें देश की सर्वोच्च अदालत में आई और सुप्रीम कोर्ट की पहल ने यह भी संकेत दे दिए कि सरकार को ऐसे में अब नियम कायदे कठोर करने चाहिए, क्योंकि राजनेताओं से सांठगांठ और रसूख की वजह से बड़े बड़े कारोबारी बैंकों और आम जनता की रकम हड़प रहे हैं। सरकार और प्रशासन इनके सामने बौने नजर आते हैं।
को दिए हैं और आगे भी देने का प्रॉमिस करते हैं, वहाँ उनको छोड़ दिया जाता है।
ऐसे में जानकारों की राय यही है कि बस अदालत ही एकमात्र रास्ता बच रही है।
ऐसे में सिर्फ कोर्ट ही लगता है कि जो है वो सहारा है।
हाँ, कोर्ट्स ही और कोर्ट्स को बिल्कुल सख्ती से इनके साथ पेश आना चाहिए।
और महत्वपूर्ण यह भी है कि दो हज़ार तेरह से दो हज़ार पंद्रह के बीच एक लाख चौदह हजार करोड़ का कर्ज दस बड़े सरकारी बैंकों ने माफ कर दिया, जो बड़े बड़े कारोबारियों ने लिया और अदा नहीं किया, यानी वो बैंक डेप्ट हो गए। और सुप्रीम कोर्ट ने अब ऐसे में रिजर्व बैंक को निर्देश दिया है कि वो ऐसे बड़े कर्जदारों का नाम बताएं जिन्होंने कम से कम पाँच सौ करोड़ रुपए कर्ज लिए और अब तक लौटाए नहीं। जाहिर है यह लिस्ट जब आएगी तो कितने ही और सफेदपोश लोगों के नाम भी सामने आएंगे।
आम लोगों का खरबों रुपया देश के कुछ कारोबारी दबाए बैठे हैं। ऐसे बहुत से मामले सर्वोच्च अदालत और दूसरी अदालतों में चल रहे हैं। सरकार और सरकारी तंत्र पैसा वापस कराने में पूरी तरीके से विफल साबित हुए हैं और इस सब के बीच उम्मीद पूरी तरह से अदालतों पर ही है। कैमरामैन सिद्धार्थ के साथ अहमद अजीम, दिल्ली, aajtak.
यह वाकई इस दौर में समझ पाना बहुत मुश्किल है कि सबसे बड़ा खिलाड़ी है कौन। कल तक इनके पास I P L team थी, यानी दर्जनों खिलाड़ी इनके अंडर रहते थे, और अब खिलाड़ी जब खेल खेलेंगे कल वानखेड़े में तो हर की नजर वहीं पर होगी। और इन सब के बीच जिसने दुनिया को खेलना सिखाया वह ट्वेंटी ट्वेंटी के फाइनल में, यानी क्लासिक क्रिकेट अब फास्ट क्रिकेट में ब्रिटेन भी अजमा चुका है, जीत चुका है। बहरहाल लौटिए दोबारा इन स्थितियों में जहां पर देश में सत्ता के लिए संघर्ष बाखूबी होता है, लेकिन उत्तराखंड में राष्ट्रपति शासन और उसके बाद अब कानूनी लड़ाई। देखिए किस मोड़ पर आ गई कानूनी लड़ाई।
राष्ट्रपति शासन बी जे पी की सरकार अरुण जेटली, अमित शाह, नरेंद्र मोदी ने लगा दिया और नीचे की बातों की परवाह नहीं की, तो कहीं ना कहीं तो इस मुल्क में अभी भी अदालत है।
तो चलिए अच्छा है शक्ति प्रदर्शन टल गया, क्योंकि शक्ति प्रदर्शन के पीछे माना यह जा रहा था पैसों की ही खरीद फरोख्त, विधायकों की खरीद फरोख्त पैसों के जरिए हो रही है। बहरहाल इन सब के बीच छत्तीसगढ़ में पत्रकार खौफ में काम करते हैं, खौफ में जीते हैं। एडिटर गिल्ड्स की तरफ से एक टीम भेजी गई, उसने रिपोर्ट तैयार की और आज हमारे संवाददाता ने जब वहां पर नेताओं से पूछा कि मसला क्या है तो देखिए क्या जवाब आया।
मैं नक्सल अभियान का डी जी हूं, इस विषय में मेरा बोलना लाजमी नहीं है।
पूरे प्रदेश में जो पत्रकारों के साथ जो घटना घट रही है वो अभूतपूर्व है। इस प्रकार की घटनाएं तो मैं नहीं समझता कि आज़ाद हिंदुस्तान में कभी हुआ हो। पत्रकारों को सीधा आ, नक्सली समर्थक बता के या फिर आ, उनके सहयोगी बताकर या फिर दस बीस रुपया घूस लेते हुए बताकर उनको गिरफ्तार करके जेल में ठूसा जा रहा है।
कहीं न कहीं किसी क्षेत्र मामलों में लेकर थोड़ा लोगों को परेशान किया जा रहा है। तो मुझे लगता है बस्तर के लोगों का ऐसा स्वभाव नहीं है। कुछ तत्व हो सकते हैं जो नक्सल विरोध की वजह से उनको गलतफहमी होती होगी, मगर हमने कहा इससे वातावरण को समाप्त किया जाएगा। बस्तर शांति और के लिए प्रसिद्ध है और चूंकि गलत कुछ गलतफहमियां ऐसे एन जी ओ को लेकर बढ़ी है तो उसको दूर करना चाहिए।
छत्तीसगढ़ के गठन के बाद से ही राज्य में पुलिस और पत्रकारों के बीच छत्तीस का आंकड़ा रहा है। यहां चाहे कांग्रेस की सरकार रही हो या फिर बी जे पी की, दोनों ही सरकारों ने पत्रकारों पर होने वाली ज्यादतियों को रोकने के लिए कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई। फिलहाल एडिटर गिल्ड की रिपोर्ट को भी फाइलों में कैद करने के लिए अफसर दबाव बना रहे हैं। कैमरामैन महेंद्र के साथ सुनील नामदेव, रायपुर, aajtak.
कहा कि उत्तराखंड की जनता के साथ धोखा हुआ है, बागियों ने धोखा किया है और इसके पीछे साजिश है बी जे पी और साथ ही प्रधानमंत्री मोदी का नाम उन्होंने लिया। उत्तराखंड में राष्ट्रपति शासन लगते ही कांग्रेस और बी जे पी के बीच वार पलटवार।
कांग्रेस वाली रंग बरसे, रंग बरसे, पार्टी झाड़ू वाली रंग बरसे।